हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम और जय हिंद दोस्तों। मैं हूं आपका अपना doctor DR NAVNEET KALRA। Sunday जा चुका है, मंडे आ चुका है और खबरें वहीं की वहीं हैं। कुछ ज़्यादा <laughs> बदलाव नहीं लग रहा है मुझे खबरों में, लेकिन कुछ अच्छी खबरें भी हैं जिसको मैं सबसे बाद में बताऊंगा। अ, पहले शुरुआत करता हूं इंडिया से, और इंडिया में केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। किसी को सेकंड ओपि-, सेकंड वेव के बारे में अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो अपना कन्फ्यूज़न दूर कर ले, सेकंड वेव आ चुकी है, ठीक है। भले अभी बहुत बड़ी सेकंड वेव नहीं आई है और लेकिन ये आ चुकी है इंडिया में। और ख-, सबसे ज़्यादा हालत ख़राब है वो दो स्टेट्स की है, महाराष्ट्र और पंजाब। केरला तो धीरे-धीरे नीचे आता जा रहा है, लेकिन महाराष्ट्र, पंजाब वर्स्ट। इंडिया, इंडिया में आए हैं 18,711 केसेस और, अ, 97 डेथ हुई हैं। बस एक यही ही, अ, थोड़ी सी पॉजिटिव चीज़ है कि डेथ बढ़ नहीं रही हैं, डेथ बल्कि कम हो रही हैं पहले से। और जो एक्टिव केसेस है 1.88 लाख रह गए हैं। इंडिया में जो वीकली एवरेज है वो 10% केसेस बढ़े हैं। पिछले हफ्ते से अगर देखें तो केसेस इस हफ्ते पिछले हफ्ते से 10% का राइज हुआ है केसेस में, लेकिन डेथ में 12% की गिरावट आई है डेथ में। तो ये एक अच्छी बात है कि डेथ रेट कम होता जा रहा है। अ, लेकिन, अ, जो अगर आपको बताऊं तो जो 84% केसेस हमारे, अ, इन जितने भी केसेस आए 18,600 के आसपास जो केसेस आए, और ये 6 स्टेट से आ रहे हैं टोटल, महाराष्ट्र, केरला, पंजाब, कम-, कर्नाटका, गुजरात और तमिलनाडु। 84.7% केसेस यहाँ से आ रहे हैं। तो सेंटर ने अपनी टीमें भेजी हैं यहाँ पे पता लगाने के लिए आखिर कहानी क्या है। महाराष्ट्र में आए हैं 11,141 केसेस, अट-, 38 डेथ हुई हैं। महाराष्ट्र में लगातार रिकॉर्ड टूट रहा है और ये करीब करीब मेरे ख्याल से महाराष्ट्र में जो रिकॉर्ड टूटा है 142 दिन का रिकॉर्ड टूटा है केसेस बढ़ने का। केरला में आए 2100 केसेस, पंजाब में 1051 केसेस आए हैं, 17 डेथ हुई हैं। पंजाब की हालत सचमुच चिंताजनक है। मुझे ऐसा लग रहा है पंजाब और महाराष्ट्र की हालत, क्योंकि पंजाब में लगातार गे-, डेथ का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है, जितना कि, अ, महाराष्ट्र में तो खैर डेथ वहीं की वहीं है, लेकिन पंजाब में डेथ का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। और, अ, जो, अ, 7 दिन का एवरेज हमारा केसेस का आ रहा है वो आ रहा है 16,744 केसेस। ये जो बीता हफ्ता गया इसमें हमारा जो एवरेज आया 16,744 केसेस हैं। तो कुल मिला के कहानी यही है कि केसेस धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं, डेथ नहीं बढ़ रही है। ये एक आप कह सकते हो एक थोड़ी सी, अ, खुश तो खबरी नहीं बोलते इसको, डेथ को खुशखबरी नहीं बोलते, लेकिन एक, अ, सांत्वना अपने आप को दे सकते हैं कि डेथ का रेट नहीं बढ़ रहा है। और, अ, और बताता हूँ और बाकी स्टेट्स का क्या हाल है। महाराष्ट्र में जो है जो इतने केसेस हैं, मुंबई में तेरह सौ इकसठ केसेस आए हैं, वहाँ पे भी एक काफ़ी ये रिकॉर्ड टूटा है क्योंकि मुंबई में भी लगातार केसेस बढ़ते जा रहे हैं। और नागपुर में आए एक हज़ार से ऊपर केसेस, पुणे में भी करीब करीब एक हज़ार केसेस आए हैं। तो इनके तो शहरों में इतने केसेस आ रहे हैं जितने बाकी स्टेट्स में इनसे कम है। जैसे कर्नाटका में 622 केसेस, वेस्ट बंगाल में 188 केसेस आए हैं। तो कुल मिला के पंजाब एंड महाराष्ट्र आपको बहुत चिंता करने की ज़रूरत है और करना क्या है वो मैं बाद में बताऊंगा कि आखिर इनका इलाज क्या है और कारण क्या है। दिल्ली दिल्ली में भी आ, कल हाईएस्ट टेस्ट हुए हैं दिल्ली में। दिल्ली में टेस्ट की संख्या लगातार बढ़ा दी गई है, जैसे जैसे केसेस बढ़ रहे हैं टेस्ट भी बढ़ गए हैं। इक्यानवे हज़ार से ऊपर टेस्ट हुए हैं, इसी वजह से पॉजिटिविटी रेट पॉइंट थ्री परसेंट आ गया है। दो सौ छियासी केसेस आए, दो डेथ हुई हैं, जबकि टेस्ट शायद सेकंड हाईएस्ट टेस्ट हुए हैं अभी तक के, कल इक्यानवे हज़ार टेस्ट। क्या बोले। फरवरी में हमारे यहाँ दिल्ली में करीब करीब 150 का एवरेज था केसेस का, मार्च में बढ़ के हो गया 250 के आसपास का। और डेथ लेकिन कम हुई है, क्योंकि जो दो का एवरेज चल रहा था डेथ का फरवरी में, वो 1.5 रह गया है मार्च में। बस तो कुल मिला के एक जो थोड़ी सी ठीक ठाक खबर है वो ये कि डेथ कम हो रही है, केसेस बढ़ रहे हैं, तो डेथ नहीं होनी चाहिए, सीवियरिटी नहीं बढ़नी चाहिए। लेकिन अब और राजस्थान में एक खुश एक ख़राब खबर है राजस्थान में कि वहाँ पे स्कूल कॉलेजेस फिर से बंद कर दिए जा, शायद बंद दिए कर दिए जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे कुछ कोविड पॉजिटिव स्टूडेंट निकले हैं। तो ये राजस्थान से बुरी खबर है और ऐसा कहीं और भी हो सकता है। तो ये जो केसेस बढ़ने के कारण जो बताए जा रहे हैं उसमें यही है, शादियाँ, स्कूल खुलना, चुनाव, पंचायत के चुनाव महाराष्ट्र में थे और गुजरात में चुनाव थे, तो काफ़ी चीज़ें और लोकल ट्रेनों का खुलना, टेस्टों का कम होना। सबसे बड़ी चीज़ मुझे जो लगता है महाराष्ट्र में टेस्टों का कम होना एक सबसे बड़ा फैक्टर है, क्योंकि महाराष्ट्र ने कभी भी सांस नहीं ली है नंबर वन की पोजीशन से नीचे आने में। तो महाराष्ट्र तो करना यही है कि दो ही चीज़ें हमारे पास हैं, एक तो वैक्सीनेशन, जितना जल्दी वैक्सीन लगवाएं, और ख़ासतौर से जो ये वर्स्ट हिट स्टेट्स हैं जहाँ पे केसेस ज़्यादा आ रहे हैं वहाँ पे वैक्सीन सबसे पहले लगनी चाहिए और ज़्यादा लगनी चाहिए जितना जल्दी हो सके। तो यही है क्या, दूसरा जितना ज़्यादा टेस्ट करें, दो ही चीज़ें करनी है, एक तो वैक्सीन ज़्यादा लगे जल्दी लगे, और दूसरा टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा जितने हो पाएँ। ये टेस्ट का कमी ही सबसे बड़ा कारण है महाराष्ट्र में। क्यों टेस्ट नहीं किए गए अभी तक, इसका रीज़न मुझे नहीं पता है। इसका रीज़न बस सरकारों को ही पता होगा, जो लोग वहाँ पे सरकार चला रहे हैं सिर्फ उनको पता होगा, उन अथॉरिटीज़ को पता होगा कि टेस्ट कम क्यों होते हैं वहाँ पर। चलो ये थी बुरी खबरें। <laughs> बुरी खबरें ही बोलूँगा, लेकिन अच्छी खबर भी बता देता हूँ आपको। गुड न्यूज़ इंडिया के लिए है कि मैक्सिको, जहाँ पे कल सात सौ सात सौ सत्तर से के आसपास डेथ एक ही दिन में हुई है, उन्होंने अब इमरजेंसी अप्रूवल के लिए रिकमेंड किया है हमारी कोवैक्सीन जो वैक्सीन है उसको। तो भारत के लिए अच्छी खबर है कि कोवैक्सीन अब निर्यात ज़्यादा से ज़्यादा की जाएगी, लेकिन पहले इंडिया वालों को मिल जाए तो ज़्यादा बेटर होगा, है ना? अपने कंट्री वालों को भी मिल जाए, बाहर वालों को भी मिल जाए। तो ये एक खबर ऐसी है जो थोड़ी सी अच्छी है कोवैक्सीन के बारे में, क्योंकि अभी तक जो बाकी देश थे, क्योंकि कोवैक्सीन एक किल्ड वैक्सीन है, मतलब इनएक्टिवेटेड वायरस है, डेड वायरस वैक्सीन है, तो इसकी इफेक्टिविटी के बारे में सवाल उठ रहे थे। तो बाद में जब ये पता चला कि 81 परसेंट तक इसकी इफेक्टिविटी है, तब जाके लोगों को सांस में सांस आई है। जबकि हमारे बड़े बड़े लोगों ने, हमारे गुलेरिया साहब ने और मिस्टर वी के पॉल ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने, सबने कोवैक्सीन लगवाई है। हालांकि पहले बड़े सवाल उठ रहे थे कि ये लोग लगवाएंगे ही नहीं वैक्सीन। अभी भी कुछ ये कह रहे होंगे पानी का टीका लगा दिया होगा, हमें क्या पता, लगाई नहीं लगाई, हमें क्या पता। भाई तुम लोगों को तो वैसे भी कुछ नहीं करना, तुम लोगों ने हर चीज़ में नेगेटिविटी ढूंढनी है तो ढूंढते रहो, तुम्हारे लिए हर चीज़ पानी का टीका है। तुम लोग तो कोविड को भी नहीं मानते थे अब तक। तो चलो एनीवेज, जो नहीं मानते वो ना माने, जो नहीं लगवाना चाहते वो ना लगवाएं, लेकिन मेरा काम है सच्चाई बताना। सच्चाई यही है कि अगला टॉपिक बना रहा हूँ कि कोवैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट कम क्यों हैं, ये दूसरा जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन के पीछे लोग क्यों पागल हो रहे हैं, तो अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा, वो अभी लेकर आ रहा हूँ। और तब तक चलता हूँ, और गाना अब मैं नहीं गाता हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग बंद कर देते हो तो गाना नहीं सुनाऊंगा, लेकिन एक तो रिक्वेस्ट कर सकता हूँ ना, ठीक है, कि इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, रवा लोग इन सब्सक्राइब करें। और अपन छोटा सा डॉक्टर आप लोग के सामने रोज़ आता है, रोज़ अपना टाइम कहीं ना कहीं से निकाल के सुबह सुबह ठीक टाइम पे वीडियो बनाना पड़ता है, और जितना मुझे हो सकता है लेटेस्ट न्यूज़ और पक्की न्यूज़, सच्ची न्यूज़ लेकर आता हूँ, कोशिश करता हूँ। कई बार थोड़ी बड़ी गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि न्यूज़ ही ऐसी, अब जहाँ से आप न्यूज़ उठा रहे हो तो वो न्यूज़ ही अगर गलत दे रहा है तो बड़ा दिमाग लगाना पड़ता है सोच के कि भाई हर जगह पे न्यूज़ के जो डाटाज हैं अलग अलग होते हैं, कहीं 700 बता रहा है, कहीं 715 बता रहा है, कहीं 515 बता रहा है। तो कुल मिला के कहानी कोई मोटा मोटा यही है कि केसेस बढ़ रहे हैं, डेथ कम हो रही है, तो थोड़ी सी राहत भरी खबर है। और दिल्ली दिल्ली हाई अलर्ट पे है, क्योंकि ये जो स्टेट्स हैं, छः स्टेट जहाँ पे केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, तो दिल्ली हाई अलर्ट पे है। दो स्टेट ऐसी हैं जो हाई अलर्ट पे हैं, दिल्ली और हरियाणा, जहाँ पे कि अपवर्ड स्विंग देखा जा रहा है कि यहाँ पे भी हल्का फुल्का केसेस बढ़ रहे हैं। हालांकि चिंता करने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये कहा जाता है कि पॉजिटिविटी रेट पाँच परसेंट से नीचे होना चाहिए, तो दिल्ली में पॉजिटिविटी रेट एक परसेंट से नीचे है काफ़ी लंबे समय से। तो जब तक पॉजिटिविटी रेट पाँच परसेंट से नीचे है तो ये माना जाता है कि आपका इन्फेक्शन कंट्रोल में है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस। और अगर तेरे को अच्छा लगने का तो इधर ठप्पा लगाने का और अपन चलने का। बाय। अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस आपको रिक्वेस्ट करता है कि भाई अपना ध्यान रखो, ठीक है, अभी हवा में मत उड़ो, अभी कोविड गया नहीं है, और वैक्सीन जाके लगवाएं अगर लगवाना चाहते हैं तो। बाय।